देखिए, find all zeros of the polynomial, यहां cubic एक polynomial यह x square plus 3, x cube plus 3 x square minus 2 x minus 6, if two of its zeros are, यहां इसके दो zeros दिये है, minus root 2 और plus root 2, तो हम लोग देख रहा है, हम लोग यहां जो polynomial भी है, इसे हम लोग fx ले ले लेते हैं, क्या है आपका, x cube plus 3 x square minus 2 x minus 6, यहां इसके दो zeros दिये हैं, यहां पर कहा रहा है कि minus root 2 and root 2 are zeros of polynomial effect, इसका मतलब, यहां x का value, एक minus का root 2 है, और एक x का value plus का root 2 है, इसको इधर लेंगा तो x plus root 2 हो जाएगा, और यहां पर x minus root 2 हो जाएगा, इन दोनों को multiply करते हैं, तो x plus root 2 into में, x minus root 2 equal to 2, तो plus minus में है, जहां a square minus b square का formula लगा दो, x square, और यहां root 2 का square 2, अब देखिए, यह आपका जो होगा, इसका एक factor होगा, अब इससे हम लोग इस polynomial में divide करते हैं, क्या है आपके पास? x square minus 2, इससे divide करना है में, x cube plus 3x square minus का 2x minus 6 होगा, चलिए देखते हैं, देखते हैं क्या आता है हाँ पर, चलिए कितना बार में ले गाएंगे? x से बार में, multiply करेंगे तो x cube minus का 2x, sign change करते हैं, minus plus, यह दोनों कर जाएंगे, यहां पर आपका 3x square है, minus है, कितना बार में यह ले जाना होगा? प्लस के 3 होगा, 3 से multiply करोगा तो 3x square minus का से, sign change करो, यह दोनों कर जाएंगे, remainder 0 आगे, तो हम लोग जानते हैं, कि जो dividend होता है, यानि यह जो fx होगा, किसके equal हो जाएगा, तो यहां पर divisor into question plus remainder, यानि की हो जाएगा, x square minus 2, into में x plus 3, और plus 0, चलिए आगे से factor करके solve करते हैं, तो fx equal to में हम देखो इसे x square minus root 2 का square लिख सकते हैं, ताकि एक बार minus plus में लिख सकते हैं, और into में यह आपका x plus 3 है, यह तो 0 है, कोई फर्करी ही पड़ेगा उसको हटा तो, एक बार minus में इसको plus में लिख सकते हैं, x minus root 2, और into में x plus root 2, और into में x plus 3, अचा, अब हमनों क्या करेंगे, fx equal to में 0 रख देंगे, यानि अब यहां हो जाएगा, x minus root 2 into x plus root 2 into में x plus 3 equal to में 0, चलिए अब ध्यान से देखेंगा, यहां अलग-अलग कर देते हैं, x minus root 2 equal to में 0, x plus root 2 equal to में 0, और फिर x plus 3 equal to में 0, यहां x का value root 2, यहां x का value minus root 2, और यहां x का value minus 3 हो जाएगा, तो हमें जो 0's निकाल ले थे, all 0's of polynomial fx, क्या हो गया, तो root 2 minus root 2 and minus 3, यह इसके 3 0's आ गया, समझ गया, next question देखिए, 11 नमर,